उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के सहकारिता भवन में आज प्रतिनिधि उद्योग व्यापार मंडल द्वारा व्यापारी महाकुंभ का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश भर से आए व्यापारियों ने लोकसभा चुनाव से पहले सरकार के सामने पंद्रह सूत्रीय मांग रखी। इसके साथ ही आयोजित व्यापारी महाकुंभ में राष्ट्रीय अध्यक्ष अनूप शुक्ला ने कहा कि जीएसटी अधिकारियों द्वारा नोटिस के नाम पर व्यापारियों का उत्पीड़न बंद हो। उन्होंने कहा कि राज्य शासन ने चुनाव से पहले वादा किया था कि व्यापारी आयोग बनाया जाएगा, जो कि आज भी लंबित है और व्यापारी सबसे ज्यादा टैक्स देते हैं, पर उनका उत्पीड़न अधिकारी करते हैं, इस पर रोक लगाए जाने की आवश्यकता है। इसी क्रम में राष्ट्रीय अध्यक्ष अनूप शुक्ला ने अधिकारियों द्वारा व्यापारियों के शोषण पर रोक लगाए जाने समेत पंद्रह सूत्रीय मांगों का ज्ञापन सीएम को भेजा है। लखनऊ से संवाददाता रोहित श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
व्यापारी महाकुंभ का आयोजन का प्रमुख ये कारण था कि पूरे प्रदेश भर में हम लोग व्यापारियों के साथ मिल रहे हैं, जा रहे हैं और उनकी समस्याओं को सुन करके कई महीनों से एक कार्यक्रम चल रहा था। और इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य था कि जिस तरीके से अधिकारियों के द्वारा व्यापारियों का उत्पीड़न हो रहा है, व्यापारी आयोग की गठन की हमारी मांग बहुत पूर्व की है और सरकार ने वादा भी किया था, परंतु वो वादा याद दिलाने आज हम आए हैं कि व्यापारी कुंभ महाकुंभ के माध्यम से 2024 से पहले सरकार व्यापारी आयोग का गठन करे। तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि जिस तरीके से व्यापारियों को राजनीतिक उपेक्षा का कारण झेलना पड़ता है और उनका उत्पीड़न होता है, इस कदम पर भी सरकार आगे काम करेगी।